यहां पर अपने link शियर कर दें ताकर यहां पर ज्यादा से ज्यादा लोगों को पैना खुले दो आज का जो हम सबसे पहले हम करने जा रहे हैं इसमें हमारे पस percentage के बारे में हम सीखेंगे कि percentage है क्या, percentage की क्या definition है और percentage के क्या meaning है देखें सबसे पहले जिस तरह से कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है percentage क्या होती है percentage हमारे पास होता है per hundred आप simple words में आप कहा सकते हैं कि per hundred percentage means per hundred अब जो भी आपके पास आपको जिस तरह से कोई पूछता है कि आपके metric में कितने percent marks आए हैं आप क्या करते हैं जो obtain marks होते हैं उनको डिवाइड करते हैं total marks से सेम इसी तरह से आप percent is a fraction with as denominator in each case ठीक है the sample यह जो आपके पास symbol show हो रहा है यह जिसमें slash और पर zeros लगे हुआ है यह आपके पास percentage का sign होता है अच्छा आप x percent means x percent अगर words में लिखेंगे verbal form में लिखेंगे तो वह x percent अगर उसका sample लिखेंगे तो x और यह slash और फिर यह दो जो और इसको अगर आप लोग mathematical form में लिखेंगे तो x percent is equal to x over hundred आप x से hundred को divide कर देंगे अब यहाँ पर लिखा हो है कि the word percent means per hundred the word percent means per hundred इस तरह से आप लोगों के पास यह हमार पास percentage के meaning आगए next फिर हम देखते हैं कि whole percentage को कितने method से जो है ना express किया जा सकता है represent किया जा सकता है देखें जो percentage होती है ना उसको fraction की form में भी लिख सकते है fraction की form क्या मतलब एक numerator और एक denominator decimal में लिखेंगे तो point की value जो भी number होगा one by four होगा आप उसको divide करके zero point two five ठीक है one by four जैनके उसको divide करेंगी यह आपके पास होती है decimal अगर percentage करनी है न तो आपके decimals को hundred से multiply कर देंगे ठीक है decimal को आप आपने percentage को decimal में लेके जाना है means कि अभी तो हम decimal से percentage में आए है ना ये decimal से percentage में आप लोग ने 100 से multiply का भी अगर percentage से decimal में जाएंगे तो 100 से divide कर रहेंगे जैसा कि हमने ऊबर देखा कि percent means इसका ये जो slash और दो zeros लगे हों इसका क्या मतलब है कि divided by 100 और अगर आप इसको ratio की form में लिखना चाहते हैं आप सबसे पहले इसको percentage को आप लोग क्या बनाएंगे decimal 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 को fraction बनाएंगे fraction को फिर आप numerator ratio denominator लिखनेंगे ये आपके पास होती है ratio जो के मुस्त ही आप लोग share find करते हुए लिखते हैं ठीक है अब ये हमारे पास percentage fraction ratio और decimal में difference आ गया fraction में क्या numerator denominator होते हैं decimal में हमारे पास point होता है आप वो जो fraction होती है उसको divide कर देते हैं percentage में क्या करते हैं decimal को 100 से multiply करके लिख देते हैं और ratio हमारे पास क्या होती है numerator ratio denominator इनको हम इस तरह से हम represent कर सकते हैं अब problem of percentage उससे related में कुछ problem चोटे-चोटे simple से problem सबसे पह करेंगे फिर आपनों की assignment होगी और फिर हम क्या करेंगे past papers के questions को देखेंगे हमारे पास express to present the fraction or decimal अच्छा अब एक percentage में उन्होंने 20% दे दिया 20% को वो कह रहे हैं fraction में represent करें या decimal में तो मैंने आपको बताया था कि जो भी percentage होती है उसको हम जब fraction में convert करेंगे तो hundred से divide कर द करते हैं और जब अगर आप इसको अगर decimal की form में decimal means कि इशारिया वाली point वाली form में करना चाहते हैं जब आप two को ten से divide करेंगे या one को five से divide करेंगे तो zero point two आ जाएगा अब यह आप लोग ने क्या किया एक percentage में number दिया हुआ था 20% दिया हुआ था उसको आप लोग ने किस मे represent किया है fraction में fraction में represent करने के लिए जीए है और decimal में represent करने के लिए जीए है इसी तरह से अगर आपके पास fraction आ रही है अगर आपके पास fraction आ रही है तो उसको आप decimal में present करना चाहते हैं या percentage में present करना चाहते हैं then क्या करेंगे आप उसको hundred से multiply करेंगे one by four को divide करेंगे decimal में आ जाएगा 0.25 0.25 को जब आप लोग 100 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो परसंटेज में हमारे पास आजाएगा ठीक है इसी तरह से यह से थे प्रैक्शन आर प्रे परसंट अब यहाफ डैसी मल में डैसी मल मींस कर शारियाoth i45 यह आई हुए है इसको जब आप लोग कनवेर्ड करें के उसcome क्या कर तु क्या करते हैं का क्या करते हैं लाइन लगाते हैं पुइंट के नीचे के नीचे हम एक लिखें अग्झे टेने ई tricks होत्मे इतने जिरूंज लगा करें है अब पॉइंट के नीचे हमने एक लिखा है पॉइंट के बाद त्री डिजिट्स है जीरो जीरो और फाइफ लास्ट में फाइफ है तो इसलिए यह द्रम्यान वाले जीरो भी कंसीडर करेंगे तो यह अब हम अरपास क्या बंजाएगा हंड्रेड वन और थ्री जीरो लगा देंगे तो मरपास वन थाउजन अगर आप इसको सिंप्लेस्ट फार्म में कंवर्ड करना चाहते हैं इसको फाइफ से डिवाइड करें और इसको आप लोग फाइफ से डिवाइ इसको से क्लास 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 में उगता है इसके यह आपके पैपर लोगे अक्सर अप्जेटिव में आ आजाते हैं यह वाले प्राब्लम्स वह कहते हैं 10% of 80 is calculated by देखें यह जो आफ होता है ना यहां पर वर्ल्ड प्रॉब्लम्स में आफ और उसके बाद larger than या greater than आफ हो गया आफ के mostly meanings होते हैं multiply के 10% of 80 80 का आप लोग ने 10% निकालना है तो वो तो आप लोगों को वैसे भी पता अगर आप करना चाहें तो हमें पता है कि 8 आजाएगा लेकिन यह कैसे आएगा आप लोग क्या करेंगे 10% को कतम करने के लिए हम 100 से divide करते हैं न 10 by 100 और आफ की जगा पे हम multiply का sign लगाएंगा और वो 80 आजाएगा 80 multiply 10 by 100 क्या 10 by 100 multiply 80 यह जब 0 से यह वाला जिरो कैंसल एक 0 से यह वाला जिरो कैंसल जस्ट 8 आ गया यह जस्ट एक सिंपल छी एक रिशू है यह हमें बेसिक समझना जरूरी है परसंटेज के हमें जो हमारे पास advance questions करने के लिए हमें परसंटेज बेसिक सीखना जरूरी है बहुत सारे स्टूजेंट्स को यह बोरिंग लग रहा होगा लेकिन क्योंकि हमने एडवांस की तरफ जाने एडवांस की तरफ जाने के लिए हमें यह बेसिक सीखना जरूरी है अब हम देखते हैं 30 is what percent of 120 अच्छा पहले वाले में क्य परसंटेज दी हुई थी हमने वह पार्ट फाइंड करना था जो के percentage थी अब उन्होंने टोटल भी दे दिया और वह पार्ट भी दे दिया अब हमने percentage find करने हैं फिर हम क्या करेंगे वह पार्ट हमारे पास कितने हैं 30 है और whole कितने हैं 120 है आप लोग यही करते हैं ना अपने metric के total marks की percentage निकालने के लिए और 10 marks divided by total marks अब आप लोग उसको simply ऐसे करेंगे 30 by 120 ratio जब निकालेंगे तो वो 1 by 4 आ जाएगी और 1 by 4 को जब आप लोग 100 से multiply करेंगे तो आपके पास percentage में answer आ जाएगा अब next हो मारे पास third example है यह थोड़ी सी complicated है शायद आपको लगे जी FPSC के test म मैंने इसको note कर लिया one by two is what percent of one by three अच्छा one by two देखें यह half है और यह one by three क्या है यह one third है अब इसकी percentage निकालने है देखें आप हमारे पास थोड़े की जो ज्यादा है ना हमने उसको percentage निकालना है थोड़े की means के मेरे पास मेरे पास अगर hundred है तो दूसरे के पास 150 है वो percentage निकालने है तो हम क्या करते हैं उस part को whole से divide कर देते हैं ना यहाँ पर जिसना से हमने इसको 30 को उपर रखा था वान है 120 को नीचे रखा था इसी तरह से one one by two, one by two को हम उपर रखेंगे और one by three को हम नीचे रखेंगे और जब आप उसको divide को denominator का सब denominator को उपर आके multiply हो जाता है one by two multiply three by one इस तरह से जी आप आपके पास three by two आगया three by two को divide करेंगे तो one point five one point five point eight से multiply करेंगे तो one fifty आ जाएगा इस तरह से जी परसंटेज प्राब्लम आप परसंटेज यह बिल्लकुल simple forms हम ने देखी है इसी तरह से next हम देखते हैं वो कहते हैं कि find the missing figures आप कुछ missing figures आ रहे हैं वो कह रहे हैं dash percent of two fifty is twenty five अच्छा आप उन्होंने percentage find करने का बोल दिया उन्होंने total भी दे दिया और part भी दे दिया और हमें पता है कि हम उसके लिए क्या करते हैं percentage of two fifty is percentage percentage अब हमने यह जो question mark दिया उन्हें यह find करते हैं अब आप कहा देते हैं जी x percent of two fifty is twenty five ठीक है x percent of two fifty is twenty five अब आप लोग simple क्या करेंगे x percent is equal to twenty five by two fifty ठीक है यहां अगर आप यहां पर percentage को खतम करेंगे तो percentage को खतम करने के लिए क्या करेंगे x by hundred of multiplication को show करता है इदर multiplication का sign लगा है two fifty is equal to twenty five अब हमने find तो twenty five x करने find हमने x करने है तो हम क्या करेंगे यह hundred जो divide हो रहा है दूसरी साइट पर जाके multiply हो जाएगा और यह जो two fifty इदर divide multiply हो रहा है दूसरी साइट पर जाके क्या हो जाएगा divide हो जाएगा x आगा 10 अब मेंस के 10% of two fifty is 25 इसी तरह से आप twenty percent आप उन्होंने यहां पर पहले हमने यह find करना था आप उन्होंने twenty percent of what is sixty आप हमने total find करना है twenty percent of x simply आप लोग क्या लिखेंगे twenty percent of x percent को खतम करेंगे hundred आ गया और आफ जो होगा वो उसका multiplication बन गई x is equal to sixty hundred इदर divide हो रहा है दूसरी साइट पर जाके multiply हो जाएगा अब आप लोग three hundred का अगर 20 percent निकालेंगे तो वो 60 ही आएगा अच्छा अब आगे हैं प्रॉब्लम्स आफ परसंटेज अब प्रॉब्लम्स आफ परसंटेज यह बड़ा important question है इससे related अकसर question आयो है 2017 में एक question आया तो वो कहते है जी 2013 में प्राइस यह थी एक कार को दो दिन के लिए higher करने को 2018 में यह है अब total change जो आया है वो बताए एक चीज आप लोग देखें कि if the certain value P is increased by तो आप लोग ने क्या करना होता है कि जो increased value होती है ना उसको आपने hundred में add करना है और old value से divide कर दे है अगर आप लोग के पास पढ़ी है आप लोग लिखे new value minus old value divided by old value new value minus old value divided by old value जो भी answer आएगा उसको आप लोग hundred से multiply कर देखें अच्छा अब हम इसकी example करते हैं तो कहते हैं the price of a book is 400 and if the price increase by 25% ठीक है 25% अच्छा अब आप लोग यह देखें कि एक book उसकी price 400 थी लेकिन वो बुक शॉप पर आने के बाद उसकी price जो है ना shoot कर चाते है 25% तो what will be the increased price of this book आप लोग ने new price find करनी है अच्छा अब आप लोग इस तरह भी कर सकते हैं कि 400 का 25% निकालें कितना आएगा वो hundred आ इस तरह से भी कर सकते हैं otherwise आप क्या करेंगे अगर आप mathematical जाना चाहते हैं तो आप लोग क्या करेंगे hundred उसकी old price 25% increase होगी hundred का 25% 25 होता है one 25% of 400 आप one 25% percentage को खतम करने के लिए हम क्या करेंगे hundred से divide कर देंगे और multiply 400 करेंगे तो आपके पास 500 आजा अगर इसी तरह से price decrease हो रही है तो आप लोग माइनस करते हैं अगर price increase हो रही है तो add करेंगे और अगर decrease हो रही है जिस तरह से कि आप parallel box में देख रहे होंगे तो आप लोग उसको divide करतेंगे यह आप simple सी example खुद करेंगे next हम करते है problem of percentage change in percentage हमने देखना है change in percentage के लिए क्या करते है change in value divided by original value जिस तरह से कि मैंने आपको बताया कि आप वो प्राइज आपके पास 2013 में इतनी थी 2018 में इतनी हो गया तो वो बता है उससे related हम lecture के end में example करेंगे the price of cup of coffee is increased from 80% to 84% cents sorry cents by what percent did the change change in value क्या अब आप लोग change in value में क्या करेंगे new value minus old value divided by old value अगर वो जस्त पूछते हैं कितनी value change हुई है तो आप लोग जस्त प्राइज लिख देंगे 4 by 80 जस्त इतना लिख देंगे अगर वो कहते हैं what did percentage did the price change कितना percentage change में कितने percent change आया है तो वो देखने के लिए आप लोग क्या करेंगे आप उसको hundred से multiply करेंगे आप 4 by 80 multiply hundred तो आपके पास 5% अब जो change आया है उसमें 5% change आया है यह आपके पास इस तरह से question पिर हम एक और question देखते हैं if the stereo was was marked by mark down by 30% and sold for 84 dollars what is the percent per sale price of the stereo अच्छा एक item है उसकी price में क्या है 70% decline आया 30% decline आया अब for example अगर उसकी price hundred hundred थी तो thirty percent decline के बाद कितनी आप अची seventy आप अची अब अगर price जो है न 84 dollars है अब decline के बाद thirty percent decline के बाद उसकी price कितनी आ गई है 54 $ hello आप आप देखेंगे खेंगे उसकी actual price find करनी है कि वह कितनी है आप देखें कि new value आपके पास कितनी आई है new value आपके पास 84 डालर आई है original value आप लोग ने find करनी है ठीक है वो आप लोग कहा दें कि X है अच्छा अब कितने में price कितने पे sale हो रही है 30% तो decline हो गया अब 70% पे sale हो रही है ना original value की तो 70 by 100 अब आप लोग क्या करेंगे X को दूसरी साइट पे ले जाएंगे जाएंगे जिए इदर 0 से 0 कैंसल सैमा नेक्स इस इकोल टू 10 इदर multiply होगा तो 840 और जब सैमा इदर multiply हो रहा है दूसरी साइट पे आके divide होगा तो 120 इस तरह से अब यह आपके पास original value आगी है उसकी जो original value थी 120 डॉलर से तो जो कि 30% decline के बाद 84 डॉलर हो रही है अच्छा एक चीज़ आप माइंड में रखें अक्सर स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर जी अगर एक value 10% increase हो रही है तो वह क्या फार एक्जेंपल वह 110 हो जाती है एक value है फार एक्जेंपल मेरी salary आज 100 रुपी है अगर वह 10% increase हो जाती है तो वह 110 बन जाती है अब एक महीना मुझे 110 मिली है और उस से अगले महीने मेरी salary 10% decrease हो गई है अब जो मेरी salary decrease होगी है न वह 110 का 10% decrease होगी है आप वह 110 का जो 10% बनेगा न वह 11 बनेगा और जब 110-11 99 रुपी अब जो मेरी new salary होगी न वह 99 रुपी होगी रादर देन कि हम कहें के 100 होगी अब 120 का 30% decline 84 पर आता है अब 84 को अगर आप 30% increase करेंगे तो वो कभी भी 120 नहीं बनेगा क्योंकि वो 30% आ रहा है वो just 84 का आ रहा है इस सरह से हमारे पास अब next अगर आपके पास आ जाते हैं problems आ जाते हैं percentage के वह एक चीज़ है उसकी price increase हो रही है तो overall consumption पे कितना effect पड़ेगा या अगर एक price अगर decrease हो रही है तो overall consumption पे कितना effect पड़ेगा वो चीज़ अगर आप लोग ने find करनी है या अगर मैं कहा दूं कि मेरी salary आप मैंसे कोई भी मेंबर है जिस तरह से ओमान है मेरी salary ओमान से ज्यादा है तो ओमान की salary मुझसे कितनी कम है यह इस तरह के questions आते है पेपर में if the price of commodity increase by r% ठीक है यह आर हमने journal सा number लिया है then reduction in consumption so that no increase in the expenditure अच्छा अब देखें अगर मेरे घर में मैं हर महीने लाता हूं अपनी salary का 10% की increase हो जाती है then अब मुझे अपने expenditures को balance करने के लिए चीनी की consumption को कम करना पड़ेगा ना यही चीज हमने देखनी है अगर मैं हर महीने एक dress लेता हूं और उस अगले महीने मेरे dress की price जो मैं purchase कर रहा हूं उसकी price increase हो जाती है तो अब जो effect जो मेरी salary के ओपर पड़ेगा वह ची increase होगा ठीक है divided by 100 plus R अगर decrease हो रहा है तो 100 minus R क्योंकि overall आपका expenditure बढ़ रहा है अगर price decrease होगी commodities की तो आपका overall expenditure बढ़ेगा इसी तरह से अब अगर आप लोग ने किसी के साथ price compare करनी है तो वह उसके लिए आपके पास अगर आपकी price ज्यादा है ठीक है more than B then B is less than A और अगर A A is less than B अगर पहले less आ रहा है और बाद में more आ रहा है तो वहां पर आप लोग minus करेंगे denominator में इस से related यह अभी examples आएंगी जिन से आपको मजीद clear हो जाएगी अच्छा अब वो कहते है इव दा प्राइज आफ शूगर डिक्रीज बैट ट्वंटी परसेंट डैन हाव मच परसेंट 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 वी हैव तो इंक्रीज इन कंजम्चन इफ वी वांट तो कीप अच्छा अब शूगर की प्राइस ट्वंटी परसेंट डिक्रीज हो गई है तो मुझे अपने एक्स्पेंडीचर किस तरह से जो है न मैंटेन करना पड़ेगा अब ट्वंटी परसेंट आप आर डिवाइड़ बाइंड़ माइनस आर की जगह पर हम क्या लिगेंगे ट्व कि ट्वंटी बाइंड़ माइनस ट्वंटी वह आ जाएगा ट्वंटी बाइटी मल्टीप्लाइंड इसी तरह से पेरलल एग्जेम्पल आप लोग ने खुद देख लेंगे वीडियो को पास करके बाद अच्छा अब नेक्स चलती हैं अब पॉपॉलेशन अगर अगर कहते दस सालों के बाद population कितनी होगी तो उसके लिए जो हमारे पास formula है ना अगर उन्होंने पहले हमें अभी मौझूदा कहा देते हैं कि अगर two twenty million population पाकिसान की और उसके इंक्रीज होने की जो है ना ratio two point five percent है यह three percent है तो ten years के बाद कितनी population होगी आप लोग यहां पर Поipulation total population लेगे two twenty Millionen और जिस ratio से increase हो रही है वह ratio हो लिए धमार लिखेंगे और ten years के बाद के इतनी पापोबर e-n की जगह पर आप लोग 10 लिखेंगे इस तरह से आप लोगों बता सकते हैं कि 10 सालों के बाद पाकिसान की total population इतनी हो अगर हम से कोई पूछे कि आज पाकिसान की population इतनी है और इसके बढ़ने की ratio 3% है तो 10 साल पहले पाकिसान की population कितनी थी कितनी थी अगर past क्या अगर हमने बताना हो तो इसके लिए फिर हम यह one plus r divided by hundred है इसको यहां पर population से multiply करते हैं लेकिन बाद में हम क्या कर रहेंगे divide कर रहेंगे इसी दरह से depreciation किसी चीज़ की depreciation बतानी हो ठीक है आज इस चीज़ की वर्थ यह पांच सालों के बाद आज मेरे गाड़ी की वर्थ जो है ना जो है ना उनके लिए अनिमल स्पिरेट होगा उनके जी वह इन फॉम्लास के यूस्टू होंगे अच्छा दा population की जगह पर 176,400 यह लिखेंगे अज population 2 years के लिए हमने बतानी है कि 2 years के बाद कितनी population होगी N की जगह पर 2 लिखेंगे यह आप लोग simply इसको solve करेंगे एक चीज मायन में रखें आपको वहां पर calculator allow नहीं होगा और इतने complicated questions भी नहीं दिये जाते कि power आपको यहां पर 4, 5, 6 7 बना गए वो simple से यह maximum 2 power होगी यह 3 power होगी इस सरह से आप लोग यह और अगर आप लोग ने बतानी है कि यह आप 1,17,64,000 population हो गई यह और 2 साल पहले कितनी थी उसके लिए यह simple सा formula ठहरा हुआ है आप लोग video को pause करके around question का solution देख सकते है जर्नल formula आप लोग ने mind में रखने है पिर उसके बाद depreciation वाले आगए अगर 10% depreciation हो रही है और एक चीज़ की present और कितनी है 162,000 तो उसको पिर आपने बताना है कि two years के बाद कितनी होगी और इसी तरह से उसकी two years पहले कितनी होगी उसके लिए population के लिए plus करते हैं यहां पर हम इसको minus करेंगे तो इस तरह से आ हाई होग सो कि आप लोग यह calculation यह वाली कर लेंगे मुझे आप लोग जरा comments box में बता दें यह calculation मुझे कराने की जरूरत है या आप लोग खुद कर लेंगे calculator examination hall में allow नहीं होता है एक चीज़ आप लोग माइंड में रख लें यह इस paper के लिए journal science and ability के पेपर के लिए otherwise accounting, mathematics, statistics इन papers के लिए calculator आप लोग को examination hall में allow होता है journal science and ability के पेपर के लिए calculator examination hall में allow नहीं था यह आप लोगों की assignment है जो के मैं अभी slides आप लोगों के साथ ग्रूप में share करूँगा और फिर आप लोग इन assignments को solve करके आप लोग मुझे भेजेंगे मैं आप लोगों को वहाँ पर feedback दोगा secondly अब हम चलते हैं अपने उन papers की तरफ जो के past papers में हमारे पास आये हुए थे